हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं चिकन। तो फ्रेंड्स, बनाएँगे इसको सिंपल और बहुत ही आसान तरीके से, क्योंकि हम आज बना रहे हैं कुछ ख़ास तरीक़ों के साथ, वो भी बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ। और जो बच्चे बैचलर हैं और बाहर रहते हैं घर से, उनके लिए खासकर ये रेसिपी है, क्योंकि बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से बनाए हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, हमने पैन चढ़ा दिए हैं गैस पे। हमने मोटी तले का पैन लिए हैं और इसको हम पूरे अच्छे से पहले गरम कर लेंगे कढ़ाई को, और उसके बाद हम इसमें सरसों ऑयल ऐड करेंगे, क्योंकि चिकन जो है सरसों ऑयल में ज़्यादा बढ़िया बनता है और टेस्ट निखर के आता है। तो जैसे ही तेल हम अच्छे से बिल्कुल गरम कर लिए हैं, देखिए कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। तब हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसाले में हमने जीरा, लहसुन, तेज़पत्ता दो दो रेड चिल्ली और हमने खड़े गरम मसाला लिया है, दालचीनी, लौंग और हमने काली मिर्च लिए हैं और छोटी इलायची लिए हैं। और ये सबको हम अच्छे से पकने देंगे। यहाँ पे फ्लेम को हम लो कर देंगे, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएँगे, फ्लेवर सारा ख़राब कर देंगे। तो देख सकते हैं हमने लहसुन बहुत कम यहाँ पे यूज किए हैं, तो हम तीन से चार कलियाँ ही लहसुन लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसको हम अच्छे से थोड़ा सा पकने देंगे। उसके बाद हम प्याज को यहाँ पे ऐड करेंगे। हमने प्याज को चार से पाँच प्याज मीडियम साइज़ के लिए हैं, क्योंकि हम हाफ के जी चिकन बना रहे हैं, तो हाफ के जी चिकन के लिए मीडियम साइज़ के पाँच प्याज परफेक्ट आते हैं और ग्रेवी भी अच्छी बन जाएगी इतना प्याज से। तो प्याज को हमने डाल दिए हैं, इसको हम गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो इसको आप कवर करके भी फ्राई कर सकते हैं और आप चाहें तो ऐसे ही हाई फ्लेम करके चलाते हुए फ्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको हम गोल्डन होने के बाद आपको दिखाते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत ही कम टाइम में, अगर हाई फ्लेम पे आप इसको फ्राई करते हैं तो बहुत कम टाइम में फ्राई हो जाएँगे। तो देख सकते हैं हमारा जो प्याज है ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम चिकन को हमने धो के रखे थे, उसको यहाँ पे हम ऐड कर लिए हैं। हमने चिकन को मैरिनेट नहीं किए हैं फ्रेंड, क्योंकि हम आपको बताएँ कि हम बैचलर के लिए बना रहे हैं, तो उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि वो मैरिनेट।